बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope so कि आप सब लोग खुश होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत beautiful high low frock, baby high low frock लेकर आई हूँ, जिसकी विड्थ और लेंथ है स्क्वायर शेप में हमने पीस लेना है। इसकी विड्थ और लेंथ हमने 41 इंच लेनी है। इस तरीके से हमने 2 फोल्ड किया, then हम अपने 4 फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। अब जो मैं मार्किंग कर, अब ये मैंने आप ये इस तरीके से मैं इसकी मेज़र कर रही हूँ लेंथ, तो मेरी आ रही है 21 इंच इस तरीके से। अब मैं 21 इंच का दायरा पे निशान लगाती जाऊंगी। इस तरीके से सर्कल बनता जाएगा। इस तरीके से ये देखें 21 इंच पे मैं मार्क करती जा रही हूँ और ये एक सर्कल सा बनता जा रहा है इस तरीके से। ये देखिए, अब मैं इन मार्क को स्ट्रेट कर लूँगी इस तरीके से। अब मैं इसे कट कर लूँगी। अगर आप लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द से जल्द देखने को मिले। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके मुझे बताइए। ये देखें, इस तरीके से हम लोगों ने अब इस तरीके से हमने ये 4 फोल्ड करके रखा हुआ है। जो हमारा बैक वाला पार्ट है, ये देखें, ये अब हमने जो है ये बैक हाई लो है, तो हमने जो फ्रंट वाला पीस है वो हमने थोड़ा छोटा रखना है। ये देखिए 5 इंच हमने बैक वाला बड़ा किया है और फ्रंट वाला हमने जो कर रखा है वो हमने 17 इंच पे डन किया है इस तरीके से। अब जो मैं नेक की मार्किंग करूँगी, नेक की मार्किंग में कर रही हूँ 2 इंच ही हमने विड्थ लेनी है और 2 इंच ही हमने लेंथ लेनी है। ये हम फ्रंट और बैक दोनों साइड की नेक को कट कर लेंगे इस तरीके से। ये मैंने शेप दे ली है। अब जो है मैं शोल्डर पे जो इसके आर्म होल हैं उनका निशान लगाऊंगी। उससे पहले जो है मैंने शोल्डर का निशान लगाना है इस तरीके से। ये देखें, शोल्डर का निशान हमने जहाँ उस साइड से हमने तकरीबन 2.2 इंच पे हमने मार्क किया है शोल्डर का, और 4.5 इंच पे हमने आर्म होल का मार्क लगाया है। ये देखें 4.5 इंच पे हमने आर्म होल का मार्क लगाना है। और अब हमने यहाँ से सेंटर में से आर्म होल को 1 इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से। अब हमने ये स्ट्रेट कर देना है, कुछ इस तरीके की शेप आ जाएगी आर्म होल की। अब मैं इसे कट कर लूँगी।
ये देखें, अब मैंने ये जो है कट कर लिए हैं। अब जो हमारे बॉटम में से पीस बचे थे हमने वही वेस्ट नहीं करने हैं, वही हमने 2 फोल्ड करके आर्म होल की साइड पे रखे हैं इस तरीके से। अब मैं इसे कट कर लूँगी। ये बेसिकली इसकी आर्म होल की जो हमने पट्टी लगानी है वो हम कट कर लेंगे। ये देखें इस तरीके से। अब हमने नेक लाइन की दूसरे जो पीस हमारा जो बचा था इस तरीके से हमने इसको इस तरीके से हमने जोड़ लगाना है। ये देखें जोड़ हमने लगा लिया है। ये देखें इस तरीके से। अब हमने इसे फोल्ड करके रखना है। जो हमारा शोल्डर वाला साइड है उस साइड पे जो हमारा ये फैब्रिक है वो बंद फैब्रिक आएगा, बाकी जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो नीचे के साइड पे चला जाएगा। ये देखें इस तरीके से ये हमने रखना है। और अब जो है मैंने इसकी मार्किंग लगानी है। जो हमने बैक वाला ध्यान रहे हमने जो है तकरीबन 4 इंच पे मार्क लगाना है और जो वो मार्क लगाना है वो हमने बैक वाले पार्ट पे लगाना है, इसलिए आप प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ये देखें मैं बैक वाले पार्ट पे 4 इंच का एक निशान लगा रही हूँ। इधर से हमने कट कर देना, इधर हम बटन पट्टी बनेगी इस तरीके से। ये देखें ये हमने नेक लाइन का जो पट्टी है वो हमने कटिंग कर ली है। ये देखें इस तरीके से। अब हमने ये बैक वाला पार्ट भी कट कर देना है 4 इंच के मार्जिन पे। ये देखें इस तरीके से ये कुछ इस तरीके की शेप आएगी। बिल्कुल ही सिंपल सी कटिंग है इसकी और बहुत ही इजी वे में ये स्टिच हो जाता है ओनली 10 मिनट्स में। तो और यकीन मानिए ये जो है स्टिच होने के बाद जब आप अपनी बेबी को पहनाएंगे तो इतना आउट क्लास लगेगा ना, बहुत ही प्यारा जो है ये हाई लो फ्रॉक बनकर रेडी होगा। ये देखें इस तरीके से। अब हमने ये रखकर इन्हें स्टिच कर लेना है सिंपल। आइए चलते हैं स्टिचिंग की तरफ। सबसे पहले मैं जो है आर्म होल में ये पट्टी अटैच करूँगी इस तरीके से 1 बूट के मार्जिन पे। अब इसी तरह जो है मैं दूसरे वाले आर्म होल पे भी पट्टी अटैच कर लूँगी। इससे पहले मैं ये छोटे छोटे से लॉन्चेस लगा लूँगी ताकि जब हमें इसे राइट साइड पे टर्न करें तो ये इजीली टर्न हो जाए। तो फ्रेंड व्यूवर्स, आप लोग जो हैं वीडियो तो वॉच कर लेते हैं बट आप लोग कमेंट्स नहीं करते हैं, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट्स किया कीजिए। आपके कमेंट्स से मुझे हौसला अफजाई होती है, अच्छा लगता है मुझे जब आप लोग कमेंट्स करते हैं। अपनी राय का इजहार किया कीजिए कमेंट्स करके, और प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किया कीजिए।
ये देखें, अब इसी तरीके से जो है मैं ये नेक लाइन पे भी अटैच कर लूँगी। ये देखें, इस तरीके से अब हमने दूसरा साइड रख के स्टिच करना है। ये देखें, नेक लाइन हमारी स्टिच हो चुकी है। ये देखें, मैंने इसे राइट साइड पे टर्न करके आयरन कर लिया था। अब मैं इसे 2 फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी। ये देखें, ये एक छोटी सी टिप है, आप लोग जब भी स्टिचिंग का काम करें तो प्लीज़ उसमें आयरन करके काम किया कीजिए, क्योंकि इस आयरन से जो हमारे काम में बहुत ज़्यादा नीटनेस आती है और बिल्कुल परफेक्ट आप लोगों की चीज़ बनेगी। जो 19-20 जो नुक्स भी हो जाता है ना हमारी स्टिचिंग में, तो वो जो है ना आयरन से हम लोग कवर कर लेते हैं। ये देखें, इस तरीके से ये मैंने जो है 2 फोल्ड करके स्टिच कर लिया है। इसी तरीके से मैं दूसरे वाला भी कर लूँगी। ये देखें, ये मैंने 2 आर्म होल भी स्टिच कर लिए हैं और जो मेरा नेक लाइन है, नेक लाइन पे मैंने जो हैंड स्टिच की है। ये देखें, अब जो है हमने तकरीबन 8 इंच पे हमने मार्क लगाना है इस तरीके से राउंड शेप में। शोल्डर की साइड पे हमने इंची टेप को रखना है और 8 इंच पे हमने इस तरीके से मार्किंग करते जाना है। ये सर्कल सा बनता जाएगा इस तरीके से। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा जो है ये हाई लो फ्रॉक बनेगा। यकीन मानिए, आप लोग एक दफ़ा ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा ये जो है फ़्रॉक पसंद आएगा। पर्सनली मुझे ये फ़्रॉक बहुत ज़्यादा पसंद आया था। इसकी जो लुक है ना वो बहुत आउट क्लास लग रही थी जब मैंने अपनी बेबी को पहनाया ये ड्रेस। तो ये देखें, ये जो अब हमने जो है इस तरीके से आर्म होल वाली जगह पे इस तरीके से 5 इंच का मार्क लगाना है। 5 इंच का मार्क ही हमने इस साइड पे लगाना है। ये फिटिंग का मार्क हम लोग लगा रहे हैं। ये देखें, इस तरीके से ये हमारा आर्म होल वाला साइड होगा, ये इधर स्टिच नहीं होगा। इस तरीके से अब हमने एक इलास्टिक लेना है जिसकी विड्थ हम ले रहे हैं 16 इंच। ये देखें, अब मैंने इसे 2 फोल्ड करके सेंटर में से कट कर लूँगी। 8 इंच का एक साइड पे और 8 इंच का एक साइड पे, इस तरीके से हमने इसे अटैच करना है। ये देखें, ये देखें, इलास्टिक को आपने खींचते जाना है और जो हमारा फैब्रिक है उसके छोटे छोटे से गैदर्स हैं वो भी डालने हैं, क्योंकि जब हम इलास्टिक है जो हमारा वो इलास्टिसिटी जो उसकी है वो ज़्यादा कम हो जाएगी, जो हमारा फैब्रिक है वो थोड़ा ज़्यादा है। तो इस तरीके से हमने इसको इस तरीके से एडजस्ट करना है कि हमने फैब्रिक की थोड़ी बहुत चुने जो है इलास्टिक में इस तरीके से डालनी है और इलास्टिक को खींच के हमने इस तरीके से स्टिच करना है, बिल्कुल फिट आएगा। ये देखें, अब इस साइड पे इस पॉइंट पे आके हमने इलास्टिक को खींचना है और जो हमारे गैदर्स आए हैं उसे हमने सेट कर देना है। सेम इसी तरीके से जो है मैं फ्रंट वाले पीस पे भी अटैच कर लूँगी। ये देखें, ये मैंने एक स्ट्रिप ली है जिसकी लेंथ है 40 इंच और अब हमने इसको सेंटर से मार्क किया है और इसी तरीके से मैं शर्ट पे भी सेंटर में मार्क कर लूँगी। इस तरीके से हमने सेंटर को सेंटर के साथ अटैच किया और अब हम इसे इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। आपके पास कुछ भी अवेलेबल हो, ये ऑप्शनल है, आप लोग इस पॉइंट पे आके लेस भी अटैच कर सकते हो या जो हमारी साटिन रिबन होती है उससे भी अटैच कर सकते हैं। बट मेरे पास ये पीस पड़ा हुआ था पेपर कॉटन का, तो मैंने इसे इस तरीके से टू फोल्ड करके एक पट्टी बनाई और अब मैं ये कंट्रास्ट में इधर अटैच कर रही हूँ। ये देखें, ये एक साइड पे लग गया। सेम इसी प्रोसीजर से मैं दूसरे साइड पे भी लगा दूँगी। अब हमारी जो ये पट्टी है तो थोड़ी काफ़ी ज़्यादा चौड़ी थी, तो मैंने इसे सेंटर से फोल्ड किया है और इस तरीके से स्टिच कर रही हूँ। सॉरी, अभी इस टाइम जो है ना लाइट चली गई थी, तो मुझे अपनी वीडियो जो है वो कंप्लीट करनी थी, तो प्लीज़ आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। ये देखें, अब हमने दोनों जो चारों पट्टियाँ थी अटैच कर लिया। अब इस तरीके से हमने एक फैब्रिक लिया, उसको स्क्वायर शेप में कट करके ये हमने फैब्रिक टसल्स लगाने हैं इस तरीके से। ये देखें, अब इसको हम राइट साइड पे टर्न कर लेंगे और इस तरीके से हम इसे कट कर देंगे। बिल्कुल ही सिंपल से ये टसल हैं। अब हमने हेम करना है नीचे इस बॉटम से। अब ये ऑप्शनल है, आप लोगों को जो पीको है, पीको पसंद है तो आप लोग पीको भी करवा सकते हैं और अदरवाइज़ आप लोग इस जगह पे लेस भी लगा सकते हैं। मैं जो है बॉटम से हेम कर रही हूँ। इस मोमेंट पे आप आके मैं आप लोगों को एक टिप भी दे सकती हूँ। जब आप लोग हेम करते हैं तो अगर आपकी बेबी का जो ये फ़्रॉक छोटा हो जाता है तो आप इस स्टेज पे आके फ्रिल भी अटैच कर सकते हैं। इससे ये फ्रिल से और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा और अच्छा भी लगेगा। ये देखें, इस तरीके से जो है ये सिल के रेडी हो चुका है।
ये जो मैंने जो है ये पीसेस में पीस था मेरे पास छोटा सा cut piece, basically cut piece में से जो मैं फैब्रिक लेके आई थी उसमें से भी मैंने बनाई। जैकॉट बनारसी है, तो इसकी जो लेंथ थी ना वो कम थी, तो मैंने इधर इस तरीके से इस पर जोड़ लगा दिया था सेंटर लेस से। ये देखें मैं ये छोटा सा प्यारा सा अटैच कर दूंगी इसके ऊपर बंच। ये देखें फ़्रॉक बनकर रेडी हो चुका है। I hope कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।